टीवी, सच साहस सरोकार।
पीएम मोदी ने की पुतिन और एर्दोगन से मुलाकात, अगले साल भारत करेगा सम्मेलन की मेजबानी। कानपुर एयरपोर्ट पर इंडिगो के विमान का इंजन फेल, क्रिकेटर्स को लेकर इंदौर जा रही थी फ्लाइट। हरियाणा में सी बी आई की टीम ने सोनाली फोगट के घर पहुंची, परिजनों ने ली नई जानकारी। आप विधायक अमानतुल्लाह खान के घर सहित कई ठिकानों पर ई डी की छापेमारी, करीबी के घर मिले बारह लाख। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए श्रीलंका की टीम घोषित, दासुना सनाका को मिली कमान। नमस्कार, आप देख रहे हैं prime tv, मैं हूं मनीष भदौरिया। शुरुआत करते हैं उत्तर प्रदेश की खबरों से। बिजनौर में पहुंचे कैबिनेट मंत्री डॉक्टर संजय कुमार निषाद। आपको बता दें कि गंगा बैराज पर कैबिनेट मंत्री का भाजपा कार्यकर्ताओं ने स्वागत किया। वहीं मंत्री ने कहा कि बैराज को खूबसूरत बनाया जाए, साथ ही गंगा को स्वच्छ और अविरल बनाने के लिए गंगा में पैंसठ हजार मछलियों को प्रवाहित किया गया है, जिससे जलीय जीव जंतुओं को स्वच्छ वातावरण मिल सके। इसी दौरान मंत्री ने गंगा किनारे बसे लोगों के लिए योजनाओं की जानकारी दी और कहा कि हर योजनाओं का लाभ दिया जाएगा, जिससे बैराज को पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किया जाए। Aligarh के बन्ना थाना में आर टी ओ कार्यालय में जिलाधिकारी ने औचक निरीक्षण किया। वहीं जिलाधिकारी ने आर टी ओ कार्यालय में औचक निरीक्षण से हड़कंप मच गया। वहीं निरीक्षण के दौरान जिलाधिकारी ने कार्यालय के कमरे और विभाग के अन्य अधिकारियों के साथ रिकॉर्ड रूम का भी निरीक्षण किया। वहीं जिलाधिकारी ने आर टी ओ कार्यालय परिसर में खड़े लोगों से भी बातचीत की और उनकी समस्याओं को सुनकर अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए।
Aligarh जनपद के विभिन्न कार्यालयों का औचक निरीक्षण किया जाता है, जिसके क्रम में आज आर टी ओ दफ्तर का निरीक्षण किया गया है। आज जन सामान्य जो यहाँ अपने विभिन्न कार्यों के लिए आते हैं उनसे भी संवाद किया गया है। किसी ने भी कोई ऐसी कर्मचारियों के बारे में, अधिकारियों के बारे में आ, कोई शिकायत नहीं की। उनका काम सहजतापूर्वक हो रहा है नहीं, ये इसकी भी जानकारी की गई। आ, कोई अवांछित व्यक्ति तो आर टी ओ दफ्तर में नहीं है, इसको भी देखा गया। और चूँकि पूरी तरह से औचक है तो पाया गया कि कोई भी एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं मिला जो अनधिकृत रूप से यहाँ पर अनियमित गतिविधियों में किसी में लिप्त हो और ना ही किसी जन सामान्य के द्वारा किसी प्रकार की कोई शिकायत की गई है।
Aligarh के सातनी गांव में प्राथमिक विद्यालय के रसोइयों को दूध में पानी मिलाना भारी पड़ा। आपको बता दें कि प्रधानाध्यापिका ने रसोइयों को स्कूल से बाहर कर दिया। रसोइया स्कूल के बच्चों का हक मार रही थी, जिसके बाद प्रशासन सख्ती में आ गया और रसोइयों को नौकरी से निकालने के निर्देश दे दिए।
दूध ही आया, दूध लेके पंद्रह लीटर दूध आया सर। वहाँ में क्या बोलते पानी करने की कही रेखा मैडम ने, तो पानी करने की गई तो क्या बोलते सात बाल्टी पानी करा गया वहाँ में।
फिर क्या हुआ?
फिर बोले क्या बोलते, मैंने कहा बच्चों के हक में इसने क्यों कर रहा, तो कह रही क्या बोलते तू निकाल दूंगी अगर तूने ज़्यादा वो करेगी तो। यहाँ पे धमकी दी है मुझे, या हमारे मैंने कुछ नहीं कही।
स्कूल में धमकी दी मेरी बहू ने, दूध के पीछे लड़ाई हुई है। दूध की मेरी बहू ने जब बात कही के बाने कही के पानी मिला दो, पानी मिलावे मी बहू ने मेरी ने यूं कह दी है कि पानी तुम मिला रही है बच्चे के हक में, तुम पानी मत मिलाओ। तो बहू मेरी दोनों रोती रोती आई है। बहू ने मैं भी रुलाई हूँ, बहू ने मैं खूब रोई हूँ, मैं गई हूँ तो मेरे ऊपर धमकी दी है।
गाजियाबाद में पुलिस ने बंद कमरों के ताले तोड़कर चोरी करने वाले गिरोह को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार शातिर चोरों को पिछले बीस वर्षों से फ्लैट और घरों में चोरी की वारदातों को अंजाम देते थे। चोर इतने शातिर थे कि पूरी प्लानिंग के साथ पहले घरों की रेकी करते थे और फिर अपने साथी के साथ घर का ताला तोड़कर उसमें रखे जेवरात उड़ाकर रफू चक्कर हो जाते थे। आपको बता दें कि पुलिस ने चोरों के साथियों को भी गिरफ्तार कर लिया है।
इंदिरापुरम थाना क्षेत्र के अभयखंड चौकी क्षेत्र में एक फ्लैट के अंदर चोरी की घटना हुई थी, जिसके बाद से हमारी टीम लगातार सक्रिय थी। मैनुअल इंटेलिजेंस और इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस के माध्यम से ये ज्ञात हुआ कि तेरह तारीख को इन लोगों के द्वारा एक चोरी की योजना प्लान की जा रही है दिल्ली में। उस दौरान हमारी पुलिस टीम वहां गई तो इन लोगों ये जब चोरी का माल लेके नीचे उतर रहे थे तो इस दौरान हमारी पुलिस टीम के साथ इनकी मुठभेड़ हुई, जिसके बाद ये तंग गलियों का फ़ायदा उठाते हुए भाग गए। उस समय इनकी फुटेज और मैनुअल इंटेलिजेंस के आधार पर इनकी शिनाख्त हुई और इन दोनों चोर नाजिम और आबिद को हमारी टीम ने इस जो सोनार जिसको ये माल बेचते थे उसके सहित कल रात्रि में इंदिरापुरम क्षेत्र में पाँच छः की पुलिया के पास से पकड़ा है और इनको गिरफ्तार करके सुसंगत विधिक कार्रवाई की जा रही है।
गाजियाबाद में लगातार कुत्ते के काटने के मामले सामने आ रहे हैं, लेकिन ये आंकड़े बढ़ते ही जा रहे हैं। जिला एम एम जी सरकारी अस्पताल के हैं, कुछ लोग प्राइवेट अस्पतालों में भी कुत्ते काटने का अपना इलाज करवाते नजर आ रहे हैं, लेकिन सरकारी अस्पताल में जो लोग इंजेक्शन लगवाने आ रहे हैं उनके आंकड़े आपके लिए चौंकाने वाले साबित हो रहे हैं। सिर्फ एक सरकारी अस्पताल में जुलाई के महीने में अगर हम बात करें तो सोलह सौ छब्बीस लोगों को वैक्सीन लगी है। वहीं अगस्त में उन्नीस सौ अस्सी और सितंबर में तेरह तारीख तक उन्नीस सौ तेरह लोगों को कुत्ते के काटने के इंजेक्शन लग चुके हैं।
कुत्ते ने काटा था।
कुत्ते ने काटा था। इंजेक्शन प्रॉपर लगा?
अब मुझे पता नहीं प्रॉपर लगा, इन्होंने तो यूं करके ऊपर लगाया है, वैसे तो इंजेक्शन तो यूं ही लगता।
एम एम जी इलाज कराने आए हैं, कुत्ते ने काटा है।
डॉक्टर ने देखा आपको?
डॉक्टर अभी जस्ट तुरंत देखे ही हैं,
कब काटा था कुत्ते ने आपको?
अभी अभी पंद्रह बीस मिनट पहले।
हाँ, थोड़े बहुत बढ़ते भी है और ये है कि
इसका क्या प्रॉपर इलाज हो सकता है कि जिस प्रकार से कुत्ते को कुत्ता काट लेता है इंसान को, तो क्या तुरंत उपचार लेना चाहिए?
उसमें एक तो टेप वाटर से खूब धोना चाहिए और अधिकतर रिन साबुन से तीन चार दिन तीन चार बार ज़रूर धोना चाहिए।
जुलाई माह में एक हज़ार छः सौ छब्बीस वैक्सीन लग चुकी हैं। अगस्त में एक हज़ार नौ सौ अस्सी और सितंबर में तेरह तारीख तक एक हज़ार नौ सौ तेरह इंजेक्शन लग चुके हैं। ये लगातार केस बढ़ते जा रहे हैं
किस प्रकार के केस सबसे ज्यादा आ रहे हैं? कुत्ते के काटने के केस सबसे ज्यादा आ रहे हैं, क्या वजह मानते हैं?
जी। या तो इनका हार्मोन चेंज आते हैं, सीजनल है कुछ नहीं लगता है, जैसे ब्रीडिंग सीजन होता है तब ज़्यादा काटते हैं इसमें।
प्रयागराज में कच्चे मकान की दीवार गिरने से दो बच्चों की मौत हो गई, जिसके चलते परिजनों में हड़कंप मच गया। वहीं दीवार गिरने से दो बच्चों की मौत हो गई है। साथ ही सूचना पर पहुंचे प्रयागराज जिला अधिकारी और एस एस पी ने परिजनों को आर्थिक मदद दिलाने का आश्वासन दिया, साथ ही जांच के आदेश भी दिए।
सूचना मिला कि दो बच्चे जिनकी उम्र चार से पाँच वर्ष के बीच हैं, दीवार गिरने के नीचे दब गए हैं। तो जब हमारी तत्काल से टीम और पहुंची, चेक वेक किया तो दो बच्चों की यहाँ मृत्यु हुई है और उनके दोनों के पिता सूरत में रहकर काम करते हैं। तो आज हम यहाँ पहुँचे, हमने उनके जो फैमिली मेम्बर्स हैं, उनके दादा नाना सबसे बात बात किया है। बड़ा गरीब परिवार है और हमने बताया कि जो भी आर्थिक मदद संभव है हम उनको देने वाले हैं और प्रत्येक बच्चे की डेथ पर हम लोग चार लाख रुपया देंगे। और इसके अलावा मैंने एस डी एम साहब को बता दिया है कि आप चिन्हित कर लीजिए, अगर ज़मीन का पट्टा हो सकता हो तत्काल से कराइए और आवास का लाभ देने के लिए भी मैंने बताया है।
सोनभद्र में उद्योग व्यापार प्रतिनिधिमंडल के सदस्यों ने ऑनलाइन ट्रेडिंग और एफ डी आई के विरोध में कलेक्ट्रेट परिसर में प्रदर्शन किया। इस दौरान व्यापारियों ने प्रधानमंत्री को संबोधित ज्ञापन जिलाधिकारी को सौंपा। उद्योग व्यापार प्रतिनिधि मंडल के जिला अध्यक्ष राधा रमन अग्रवाल ने ऑनलाइन ट्रेडिंग और एफ डी आई का विरोध की, कहा कि सरकार ने ग्राहकों को दिए जा रहे भारी डिस्काउंट पर नकेल कसने के लिए कोई सख्त फैसला नहीं लिया है। अभी तक यह भी पता नहीं हो सका है कि ग्राहकों को ई कॉमर्स कंपनी द्वारा दिए जा रहे डिस्काउंट का फायदा हो भी रहा है या नहीं। यह भी हो सकता है कि कंपनियां ग्राहकों को गुमराह करने की कोशिश कर रही हों।
सुल्तानपुर में मंडलायुक्त विकास कार्यों की समीक्षा करने पहुंचे थे। खाकीधारी वर्दी उनका धौंस दिखाते नजर आए। आपको बता दें कि पत्रकार से ये वर्दीधारी ऐसा रोब जमाता था। कलेक्ट्रेट में मंडलायुक्त की कवरेज करने गए पत्रकार पर एक वर्दीधारी ने हमला बोल दिया। पत्रकार पर हमले की जानकारी जंगल में आग की तरह फैल गई। दर्जनों पत्रकार कलेक्ट्रेट पहुंच गए और मंडलायुक्त की गाड़ी के सामने ही धरने पर बैठ गए। बहरहाल इस वर्दीधारी की पहचान एक होमगार्ड के रूप में हुई है।
हमारे साथी राजदेव शुक्ल के साथ पुलिस के वर्दीधारी व्यक्ति, चाहे वो होमगार्ड हो चाहे पुलिस हो, उसने अभद्रता की है। और ये आज की बात नहीं, कल से ये नाटक शुरू है। कल से गेट पे रोका जाना, चाहे कोई हमारा पत्रकार साथी आ, आ रहा है उसके साथ टोका टाकी किया जाना, बैठाया गया, चार घंटे तक वेट कराने के बाद भी हम लोग सहिष्णु रहे कि हम लोग कवरेज करने में अपने रहे। आज भी बेनू भाई ने हमारे कोई भी इस तरह की हरकत नहीं की जो किसी को नागवार गुजरे। फिर उसके बाद राजदेव भाई जब यहाँ पर कवरेज कर रहे थे, उनको जो है मारा जाना, उनके साथ मारपीट किया जाना, इसका बिल्कुल स्पष्ट सा मंतव्य है कि ये लोग मनबड़ हो गए हैं। इनको लगता है कि पत्रकार जब भी मिलेगा उसके साथ चाहे जो करेंगे कोई परिणाम नहीं आने वाला।
कि कमिश्नर साहब का यहाँ कलेक्ट्रेट में दौरा था, तो उसके समाचार संकलन के लिए मैं आया। मैंने कलेक्ट्रेट के बाहर, चूँकि डी एम साहब का गेट बंद था तो अंदर आया। अंदर आते जो प्रवेश द्वार है वहाँ जो अथॉरिटी बैठी थी, मैंने उनको बताया कि मैं पत्रकार हूँ और वीडियो बनाना चाहता हूँ, तो उन्होंने अनुमति दी कि आप कलेक्ट्रेट गेट डी एम साहब के कार्यालय के गेट के सामने से खड़े होकर के बाहर का फुटेज कर लीजिए, कमिश्नर साहब बाहर निकलेंगे तो अपने सवाल पूछ लीजिएगा। उसको पूछ करके मैं जैसे बाहर की तरफ पीछे की तरफ निकला एस डी एम साहब के कोर्ट की तरफ, उधर एक मान्यवर खड़े थे, अब पता नहीं होमगार्ड थे कि सिपाही थे। उन्होंने मुझसे पूछा कि आप यहाँ क्या कर रहे हैं, कैसे आप अंदर आए? तो मैंने कहा मैं जो सामने की अथॉरिटी है मैं उससे पूछ के आ रहा हूँ और मैं पत्रकार हूँ। उन्होंने कहा क्या आपके पास I card है? मैंने कहा मैं आपको दिखा रहा हूँ। और जैसे ही मैंने वीडियो बनाना शुरू किया ये सामने का गाड़ी का, वैसे उन्होंने हमारी मोबाइल पर हाथ मार दिया। मैं कुछ समझ पाता, मैंने उठाया, तब तक उन्होंने मुझे पकड़ लिया और खींचते हुए ले गए।
खबर गाजीपुर से, जहां पुलिस प्रशासन ने माफिया मुख्तार अंसारी पर बड़ा एक्शन लिया है। वहां मुख्तार अंसारी के भाई बसपा सांसद अफजल अंसारी पर भी एक्शन हुआ है। साथ ही पुलिस ने मुख्तार गैंग के सदस्य काजू कुरैशी पर भी कार्रवाई की है। इसके चलते पुलिस प्रशासन ने मुख्तार अंसारी के मकान को कुर्क कर दिया है। मुख्तार अंसारी का ये मकान महमूदाबाद थाना क्षेत्र के दर्जी टोला मोहल्ले में स्थित था।
माफियाओं के विरुद्ध कार्रवाई हेतु चौदह एक की, की धारा गैंगस्टर एक्ट में बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ जो है वो विगत कुछ दिनों में जब्तीकरण उसका कराया गया है। आज तीन व्यक्तियों की प्रॉपर्टी का जब्तीकरण धारा चौदह एक गैंगस्टर एक्ट नाइनटीन एटी सिक्स के अंतर्गत किया जा रहा है। नंबर एक मुख्तार अंसारी की प्रॉपर्टी जहाँ पे हम लोग अभी खड़े हैं, यहाँ पे इनका मकान सीज किया जा रहा है। दूसरा अफजाल अंसारी की कुछ पांच आराजी नंबर्स है जिसका कुल रकबा ज़ीरो पॉइंट थ्री हेक्टेयर्स है और काजू कुरैशी जो इनका गैंग मेंबर है उसकी भी प्रॉपर्टी को आज जब्त कराया जाएगा।
लखीमपुर खीरी के थाना निघासन क्षेत्र में एक गांव में दो नाबालिग लड़कियों के शव पेड़ से लटकते मिले थे। आपको बता दें कि कई राजनीतिक दल पीड़ित परिजनों से मिले। वहां भाजपा जिला अध्यक्ष और क्षेत्रीय विधायक के साथ मृतक दोनों लड़कियों के घर पहुंचे और वहां उन्होंने परिजनों से मिलकर उन्हें दिलासा दिलाया। जिला जिला अध्यक्ष ने परिजनों को आश्वासन दिया कि उन्हें न्याय मिलेगा और सभी आरोपियों को कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी। लखीमपुर खीरी में विकास चौराहे पर मैजिक स्टैंड के पास कुछ बिना परमिट डग्गामार बसों की भरमार हो गई है। यहां बसें गोला, खुटार, पूरनपुर और पीलीभीत तक धड़ल्ले से चल रही हैं। इसमें कुछ बसें जो कि पार्टी परमिट के नाम पर डेली सर्विस चलाकर जहां एक तरफ सरकारी राजस्व की चोरी कर सरकारी खजाने की क्षति को पहुंचाया जा रहा है और वहीं इसके साथ ही रोड परमिट धारी वाहनों के स्टाफ और मालिकों को भुखमरी के कगार पर पहुंचा रखा है। वहीं जिम्मेदार परिवहन विभाग के अधिकारी इन बसों पर खासे मेहरबान दिखाई दे रहे हैं। उन्हें ये वाहन रोड पर कभी दिखाई ही नहीं देते।
मेरी पलिया बस यूनियन की बसें हैं, डग्गा मार वाहनों से नुकसान हो रहा
हम्म। अच्छा, आप पलिया बस यूनियन से हैं।
जी।
अच्छा, क्या नाम आपका?
रितेश तिवारी।
अच्छा, तिवारी जी हैं आप। ठीक है। ये इस पर आर टी ओ आर टी ओ के आपका कोई एक्शन नहीं होता है इन डग्गा मार पर?
कोई ऑब्जेक्शन नहीं, कोई एक्शन नहीं है। और हमारी परमिट वाली गाड़ियां हैं जो भुख मालिक जो है भुखमरी के कगार पर खड़े हैं।
Aligarh के थाना बरला क्षेत्र के गांव नगला कसाब की ने बेटी के अवैध संबंधों के चलते एक पिता ने अपनी बेटी को गोली मारकर मौत के घाट उतार दिया है। इस ये वही वही घटना के बाद सूचना पर पहुंची पुलिस ने मृतका के शव को कब्जे में ले लिया और पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। साथ ही आरोपी पिता को गिरफ्तार कर लिया है।
ये सब दो महीने पहले लड़की चली गई थी, उसके बाद में दरोगा जी पकड़ लाई बल्ला थाने के लिए आठ दस दिन बाद। उसमें माँ बाप ने समझा कि बेटा कि अंत शादी कर देंगे, अंत कर देंगे शादी। इसे ना मार के दी तो बाप ने गोली मार दी है साहब।
थाना बरला पर सूचना प्राप्त हुई कि नगला कसाब गांव के एक व्यक्ति ने अपनी पुत्री को गोली मारकर हत्या कर दी है। इस सूचना पर पुलिस तत्काल सक्रिय हुई और संबंधित घटनास्थल का निरीक्षण करते हुए तत्काल वहां से जिस जो आला कत्ल था उसे भी बरामद कर लिया गया और बॉडी को मोर्चरी भिजवा दिया गया। अभियुक्त की गिरफ्तारी करते हुए प्रधानपति के द्वारा जो तहरीर दी गई है उस पर मुकदमा अपराध संख्या एक सौ पचासी बटा बाईस धारा तीन सौ दो में थाना बरला पर पंजीकृत किया गया है। अन्य आवश्यक विधिक कार्रवाई की जा रही है।
Aligarh में ए डी ए कॉलोनी के बिजली घर के पास जहां दिन दहाड़े चोरों ने चोरी की घटना को अंजाम दिया और वहीं शक होने के बाद युवक को पकड़ने का प्रयास किया, लेकिन तब तक युवक मौके से फरार हो गया था। पूरी घटना दुकान में लगे सी सी टी वी कैमरे में कैद हो गई। इसके बाद पीड़ित ने थाने में केस दर्ज कराया है। पुलिस घटना की जांच में जुट गई है। फिलहाल उत्तर प्रदेश की खबरों में बस इतना ही। देश प्रदेश की खबरों के लिए देखते रहिए prime tv. नमस्कार।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।